इसास भी कभी बहुत नी शुभा बिटे, कॉलेज जा रही है ना, जी तो कॉलेज में वो भी होगा कौन? गौतम एक काम करती हूँ, मैं तरह साथ कॉलेज चलती हूँ और जाकर कान पकड़के उसे ले आती हूँ कह दोंगी कि वो हमारा गौतम है कोई नी मिलेगा उसे और उससे कोई कुछ नहीं कएगा शुभा प्लीज प्रॉमिस तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी मैं उसे कुछ नहीं काऊँगी ममी I प्रॉमिस लेकिन तुलसी, कौतम हमारा बेटा है ये कार उसका है अगर उसे सुधार ना हो तो उसे यहां लाना ही पड़ेगा मा में गौतम को इस घर में तब लाना चाहते हूं जब वो इस बात के लिए मेंडिली प्रिपेर्ड हो प्लीज उसे कब लाना है किस हाल में लाना है आप मुझ पे छोड़ेंगी देखे मेरी तरफ माम वो इस घर में लोटेगा और हमारे साथ रहेगा लेकिन प्लीज तब तक ऐसा कुछ मत कीजेगा जिसकी वज़े से बाद में आमें पच्पाना पड़े प्रामिस मा शोगा तेरी मामी को जो कहना है कहने दे लेकिन तू आठ जाकर उसे पता देना कह देना कि वो हमारा गौतम है नहीं दादी पता नहीं मामी किस तरह भाया को इस करमें लाना चाहती है हमें थोड़ा इंतिसार तो करना ही पड़ेगा यह देख इसको या बाने वे हाथ में एए रामजी शुबा यार वो तो इधर ही आ रही है यार वो तो इधर ही आ रही है यार करें रही है वो यार वो यार वो यार को यार रहा है अहां बोलो क्या चाहिए रोहन जब मेरे पास फ्रेंशिब बैंड ले राया था ना तो उसका ही अट्टिव्ट मुझे बड़ अच्छा लगा था तो कॉलेज में चोटे चोटे जब्रे तो होते ही रहते हैं हमें चोटे जब्लों को दिल नहीं लगाना चाहिए ना जोहन ने तो दोस्ती कर ली क्या अपने जब्रों को भुला कर दोस्ती नहीं घर सकते चाहिए विक्षी चाहिए विक्षी आज नाश्टे की टेबल पर इतनी शांती कुछ खा भी नहीं रहा कुछ बोल भी नहीं रहां क्या बात है के खाते समय बात करना बुरी बात है ऐसा बात कहती है नगर दादू कुछ खाना भी नहीं और कुछ बोलना भी नहीं यह तो सही नहीं है ना क्या हुआ है आज बहुत है लगता है तुम इस घर के संसकार भूल गया जी हाँ आज भी सुविका नाश्ता इस घर में लोग साथ मिलकर करते हैं सुर्य अज बीस साल हो गये फिर भी इस घर के रिवाज वही है वही अपनापन है और वही प्यार है नाश्ते के लिए हम लोग इंतजार कर रहे हैं जिस रात में गौतम को लेकर इस घर सकाया था वो रात मेरी जिंदगी में ग्रहन बन का ठैर गई है आप सब लोगों का कुनेकार हूँ इसलिए आप सब से हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ मैं मैं अपने किये पर बहुत शर्मिंदा हूँ शर्मिंदा? शर्मिंदा तो मैं हूँ गिरन क्योंकि मेरे इक उन्ने मेरा सर शर्म से जुका दिया है कौत्म के जिंदकी बरबात करके करिशमा को उसके भाए से जुदा करके अपनी मासे नाता तोड़कर तुमने मेरा अपमान किया है मेरा गिलन कॉल सिए जिसने तुम्हें नौ मेने तक पाला, इसका अपमान करते हुआ तुम्हें नौ पर भी नहीं लगे अभी, मुझसे माफ़ी की उमीद मत रख ठंकिल तुरसी, बेटे इसने जो गुना किया है उसके लिए माफ़ी तो नहीं दी जा सकती लेकिन उसे उसकी गलती का ऐसास है, पश्तावा हो रहा है उसे माफ कर दो, एक गलती तो वह भगवान भी माफ कर देता है मैं भगवान नहीं हूँ काका, इतनी महान नहीं हूँ कि इतनी बड़ी गलती माफ कर दो अरे क्या कसूर था मेरे बेटे का जो आधी रात को से लेकर भाग गए दोनों चले शाहत तब भी माफ कर देती लेकिन ये परवरिश की है उसकी ऐसे संस्कार दिये है उसे देखी है आपने गौतम की हालत काका कितना अकेला प्रस्टेटिड हो गया है वो नहीं ये गलती माफी के लाइक नहीं है कहां कहां ढूंडा तुमें तुमारे सारे दोस्तों को कांटेक्ट किया लेकिन तुमारा तो कोई पता ही नहीं था ये हमारा किरन नहीं हो सकता हम दे ऐसे संसकार तो नहीं दिये उसे कौतम को मैं लेके होगा इस गर में खबड़दार किरन, मेरे बेटे का नाम दोबारा अपनी मुसे मत ले आतो, जो गलती मैंने बीस साल पहले की वो दोराऊंगी नहीं मैं, मेरे बेटे से जो खुशिया चीनी तुमने वो मैं लोटाऊंगी उसे, गौतम को इस घर में बेटे का दरजा मान सम्मान के साथ, मैं द हरी साथ